अगर आपको या आपके घर में किसी को भी हाई माइनस का चश्मा लगा है तो बिल्कुल ना घबराएं। आज मैं आपको दूंगा आपके हर सवाल का जवाब। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रशांत शुक्ला और आप देख रहे हैं आपका ही YouTube channel healthy eyes for all, जहां आपको मिलती है आंखों से संबंधित बीमारियों की सही जानकारी एवं उसका सही उपचार आपकी ही सरल भाषा में। अगर आपको ये चैनल पसंद आए तो उसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें हर रोज़ नए अपडेटेड वीडियोस पाने के लिए। जो मरीज़ हाई माइनस का चश्मा लगाते हैं, अधिकांश -5 से ज़्यादा, वे हाई मायोपिया बीमारी से ग्रसित हो सकते हैं। जैसे जैसे मरीज़ के चश्मे का नंबर बढ़ता है, वैसे वैसे जो मरीज़ के आंख का पर्दा होता है, जिसको हम रेटिना बोलते हैं, उसमें भी खिंचाव बढ़ता है और खिंचाव बढ़ने के कारण आंख के पर्दे में छेद बन सकते हैं, आंख के पर्दे में काले धब्बे दिख सकते हैं। मरीज को काले धब्बे, काले गुच्छे, छल्ले, यहाँ तक कि बिजली की चमक भी दिख सकती है। अगर आंख के पर्दे में खिंचाव के कारण छेद बन जाते हैं तो आंख का पर्दा फट भी सकता है और मरीज को अंधता भी हो सकती है। इसलिए माइनस नंबर जो कि -5 से ज़्यादा अधिकांश लोगों में जो कि देखा गया है, अगर किसी को है तो वह तुरंत जाकर किसी अच्छे पर्दा रोग विशेषज्ञ या रेटिना स्पेशलिस्ट से अपने पर्दे की जांच अवश्य कराएं। रेटिना स्पेशलिस्ट एक खास तरह की मशीन जिसको इनडायरेक्ट ऑप्थेल्मोस्कोप बोलते हैं, उससे आपके आंख के पर्दे की दवाई डालकर पुतलियां फैलाकर विशेष जांच करते हैं। और अगर आपके आंख के पर्दे में कोई कमी पाई जाती है, जैसे कि कोई छेद पाया जाता है या कोई टीयर दिखता है, तो उसका लेज़र द्वारा, सिकाई द्वारा उपचार किया जा सकता है। तो जितनी जल्दी हो सके अपने निकट रेटिना स्पेशलिस्ट से अवश्य मिले। अगर आपके आंख के पर्दे में कोई छेद बन जाता है तो जल्दी से जल्दी लेज़र द्वारा सिकाई कराकर उस छेद को बंद कराया जा सकता है और एक बहुत ही ख़तरनाक बीमारी जिसको आम भाषा में पर्दा फटना बोलते हैं या रेटिनल डिटैचमेंट, उससे बचा जा सकता है। High माइनस नंबर, जैसे मैंने पहले बताया, अधिकांश -5 से ज़्यादा, वह सिर्फ एक चश्मे की बीमारी ही नहीं है, वह एक गंभीर पर्दे की बीमारी भी हो सकती है। तो इसलिए आप इसको थोड़ी गंभीरता से लें और जिन भी मरीज़ों को, जिन भी खासकर छोटे बच्चों को जिनको हाई माइनस नंबर है, वह तुरंत जाके अपने निकट बढ़िया से बढ़िया रेटिना स्पेशलिस्ट से जाकर तुरंत पर्दे की जांच अवश्य कराएं। हमारे पास कुछ अभिभावक आते हैं जिनके बड़े ही कॉमन, बड़े ही नॉर्मल सवाल जो कि रहते हैं, अब आज हम उसके बारे में भी कुछ चर्चा करेंगे। तो सबसे ज़्यादा पूछा गया सवाल जो हमारे ओपीडी प्रैक्टिस में रहता है वह ये होता है कि हमारा जो बच्चा है उस बच्चे का चश्मे का नंबर किसी दवाई से नहीं उतर सकता। तो उसका जवाब यह है कि आँख के चश्मे का नंबर अमूमन किसी दवाई से नहीं उतरता है और अगर नंबर ज़्यादा है तो मरीज़ को आजीवन चश्मा लगाना पड़ सकता है। दूसरा कॉमन जो क्वेश्चन है, जो सवाल है पेरेंट्स का, वो ये होता है कि हमारे बच्चे को चश्मा कब तक लगाना पड़ेगा। तो उसका सीधा जवाब यह है कि बच्चे को चश्मा तो वैसे आजीवन ही लगाना पड़ेगा। हाँ, अगर अभिभावक चाहें या पेशेंट चाहे तो 18 साल की उम्र के बाद हम पेशेंट का रिफ्रैक्टिव प्रोसीजर द्वारा, लेज़र प्रोसीजर द्वारा या अन्य ICL, इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, उसके द्वारा हम पेशेंट का चश्मा हटा सकते हैं। तीसरा बड़ा ही इम्पॉर्टेंट मुख्य सवाल अक्सर लोगों का रहता है कि हम अपनी आँख का लेज़र ऑपरेशन कब करवा सकते हैं। तो हमारा ये कहना है कि लेज़र ऑपरेशन की कुछ बहुत ही स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस रहती हैं। प्रमुख जिसमें रहेगी कि मरीज़ की उम्र कम से कम 18 साल से ज़्यादा रहे। दूसरा, पेशेंट का नंबर कम से कम 6 महीने तक स्थिर रहे, बढ़े ना। और तीसरी सबसे प्रमुख चीज़ कि आँख के पर्दे में किसी भी तरह की कोई कमी ना हो, कोई छेद ना हो, कोई होल ना हो, कोई टीयर ना हो। और अगर बाकी सारी जांचें ठीक हैं, जैसे कॉर्निया की थिकनेस ठीक है और पेशेंट एक आइडियल कैंडिडेट है रिफ्रैक्टिव प्रोसीजर का, लेज़र प्रोसीजर का, तो फिर उसका चश्मा उतारा जा सकता है। बहुत सारे पेशेंट्स जिनमें लेसिक लेज़र नहीं किया जा सकता किन्हीं कारणों से, कुछ मरीज़ लेसिक लेज़र के लिए अच्छे कैंडिडेट्स नहीं होते हैं, उनकी कॉर्निया की थिकनेस कम होती है, तो उनके पास दूसरे विकल्प हैं, जैसे कि वह आँख के अंदर lens लगवा सकते हैं जिसको ICL बोलते हैं। वो एक ऑपरेटिव प्रोसीजर है जिसमें हम आँख को खोलते हैं और जो आँख के अंदर हमारा lens है उसके ऊपर ही एक और नया कृत्रिम lens लगा देते हैं, जिससे आँख की जो रिफ्रैक्टिव पावर है वो ठीक हो जाती है और पेशेंट को बिना चश्मे के दिखना शुरू हो जाता है। ये भी एक अच्छा प्रोसीजर है और जो पेशेंट लेसिक लेज़र नहीं करा सकते या अच्छे कैंडिडेट्स नहीं है लेसिक के, उनके लिए ICL एक बहुत ही अच्छा प्रोसीजर है। एक और मुख्य सवाल कि लेसिक लेज़र या किसी भी रिफ्रैक्टिव प्रोसीजर के बाद पेशेंट का चश्मे का नंबर वापस तो नहीं आएगा। ऑल्दो हमारी प्रैक्टिस में 99% ऑफ the patients का रिफ्रैक्टिव एरर वापस नहीं आता है अगर हम सारी प्रिकॉशंस और पेशेंट के नंबर की स्टेबिलिटी के बाद रिफ्रैक्टिव प्रोसीजर प्लान करते हैं। फिर भी 1-2% पेशेंट्स में नंबर वापस आ सकता है, जिसका कि नेक्स्ट प्रोसीजर में ट्रीटमेंट किया जाता है। छोटे बच्चे जो कि 5 साल, 6 साल, 7 साल के हमारे पास आते हैं, जिनको हाई माइनस चश्मा लगा हुआ है, उनके पेरेंट्स चाहते हैं कि उनका चश्मा हट जाए, तो मैं आप सभी को ये कहना चाहूँगा कि जिस उम्र पे 5 साल, 6 साल, 7 साल, उस पर जो हमारी प्राथमिकता है वो ये है कि मरीज़ चश्मा लगाए और मरीज़ की जो रोशनी है उसको हम दवाइयों द्वारा और चश्मे द्वारा पूरा कर सकें। अभी के लिए हमारे पास कोई भी ऐसा साधन नहीं है, कोई ऐसा प्रोसीजर नहीं है, कोई ऐसी टेक्निक नहीं है जिसमें हम 18 साल से पहले किसी भी मरीज़ का चश्मा हटा सकें। तो इसलिए जो भी मरीज़ 18 साल से छोटे हैं उनको चश्मा लगाने के लिए प्रोत्साहित करें और उनको चश्मा हर वक्त लगवाएं।
मुझे लगता है आज के लिए जो हमारे myopia, pathological myopia, high minus से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस थे, क्वेरीज थी, वो हमने कवर कर ली हैं। आपको ये वीडियो प्रेजेंटेशन अच्छी लगी होगी। फिर भी कुछ अगर आपके क्वेरीज, क्वेश्चंस छूट गए हों तो नीचे दिए कमेंट बॉक्स में आप अपने जो कमेंट्स हैं उनको लिख सकते हैं और उम्मीद करता हूं कि आपके हर सवाल का जवाब मैं दे पाऊंगा। अगर आपको चैनल अच्छा लगे तो उसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।